हलो दोस्तों आप सब का स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में दोस्तों आज मैं आप सब के लिए एक बहुत ही मेटोपून टॉपिक लेके आई हूँ दही इसके साथ लगाएं और त्वचा पर लाल पपड़ी जैसे दाग खुजली से मुक्ति पाएं आईए जानते हैं इसके बारे में आज बात करेंगे फंगल इंफेक्शन की, फंगल इंफेक्शन तवचा पर होनी वाली, एलर्जी यानि की संक्रमन को कहते हैं, ये शरीर के किसी भी हिस्से पर हो सकती है, लेकिन ज़ादातर पैरों में ही देखा जाता है, इसे पैरों की तवचा पर लाल पपड़ी जैसे दा केथ है, इसमें खुजली होती है और ये लाल चक्को जैसा दिखता है, फंगल इंफेक्शन अधिक पसीना आना, एंटिबायोटिक के साइड इफेक्ट्स, साफ सफाई ना रखना, शरीर में गर्मी, अधिक तेर तक पैरों का गीला रहना और ब्लड सेर्कुलेशन की कमीर क की वज़े से होता है, फंगल इंफेक्शन यानि की संक्रमन पैरों में होने की वज़े से जूते पहनने में भी कई बार दिक्कत होती है, ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तत बहुत जल्ब फैलता है, ऐसे में कुछ घरेलों उपाई करके फंगल इंफेक्शन यानि की त्वचा का संक्रमन को खत्म किया जा सकता है आईए जानते हैं ऐसे कुछ आसान उपाई जिसे आप इस संक्रमन से बच सकते हैं पहला उपाई है दही में मौझूद प्रोबायोटिक्स लैक्टिक एसिट इन्फेक्शन को दूर करने में मदद करते हैं इसके लिए दही को कॉटन की मदद से प्रभाविक जगह पर लगाएं और 30 मिनट के बाद गुनगुने पानी से धोलें ऐसे दिन में दो बार करें जिससे पैरों की खाच-खुचली शंक्र वाली एरिया में लगा लें और 30 मिनट बाद इसे धोलें इससे बहुत जल्द रहात मिलेगी इसके बाद टीट्री ओयल का भी आप इस्तमाल कर सकते हैं इस तेल में एंटिफंगल और एंटिसेप्टिक गुड़ होते हैं जो फंगल इंफेक्शन से रहात दिलाते हैं इसके मिला करके पिए इसमें मौझूद एंटि माइक्रोबिक गुड़ फंगल और इंफेक्शन से लड़ने में शरीर की मदद करते हैं ये कुछ ऐसे हो पाएं हैं जिससे आप अपने त्वाचा की संक्रमंज से दाथ खुजली या फिर किसी भी तरह का फंगल इंफेक्शन को द सुन रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी प्राब्लम हमारी सॉलिशन के साथ मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेलों उपचारों के साथ जिस से आप अपनी परिशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट रहें हल्दी रहें खुश रहें थैंक्यू